प्रिय दर्शकों, सादर नमस्कार। अभी हम सीखेंगे भ्रींगी कीट से। भ्रींगी कीट से क्या शिक्षा लिया जा सकता है? तो यह भृंगी भंवरी जो है किसी कीड़े को पकड़कर अपने बिल में कैद कर देता है और बाहर ध्वनि करता रहता है। कैद हुआ कीड़ा भंवरी के भय से उसी का चिंतन करता रहता है और अंत में स्वयं भंवरी बन जाता है। इससे हमें यह शिक्षा लेना है कि मनुष्य जिस चीज का चिंतन करता रहता है वह वही हो जाता है, भले ही वह चिंतन आसक्ति से करे या भयवश से करे। अतएव हम मनुष्य को हमेशा सदचिंतन करनी चाहिए। चिंतन का मनुष्य पर अद्भुत मनोवैज्ञानिक प्रभाव पड़ता है, जिसे लॉ ऑफ अट्रैक्शन भी कहते हैं। ईश्वर का चिंतन करते करते ईश्वर स्वरूप बन सकता है। विषयों का चिंतन करेंगे तो विषयी बन जाएंगे और प्रभु का चिंतन करने से प्रभुमय हो जाएंगे। चिंतन का उद्गम हमारे विचार हैं। जैसे मनुष्य के विचार होते हैं तदनुरूप ही उनका चिंतन हो जाता है और चिंतन के अनुरूप ही व्यक्ति बन जाता है। अतएव हम सबको अच्छे विचार ग्रहण कर सदचिंतन में रत रहना चाहिए। सदचिंतन में हमारा चरित्र एवं व्यवहार आदर्श बन जाता है। हम आदर्श बन जाएंगे तो समाज भी, संपूर्ण यह समाज, ब्रह्मांड भी आदर्श बन जाएगा।